अब हम लोग लास्ट तरीके से देखेंगे Pythagoras Theorem को हम कैसे समझ सकते हैं, जो आपके बुक पे भी है, जो आप लोगों ने देखा है, और वो है सिमिलर ट्रायंगल से। सिमिलर ट्रायंगल क्या कहता है, अगर दो ट्रायंगल आपस में सिमिलर हैं तो उनके साइड भी क्या होंगे, प्रोपोर्शनल होंगे। इसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, एक राइट एंगल ट्रायंगल लेना है, ए बी सी, ये 90 डिग्री। बी से हम कंस्ट्रक्ट करेंगे परपेंडिकुलर ए सी पे एट पॉइंट डी। इसमें टोटल कितने ट्रायंगल बनेंगे, तीन। फर्स्ट है आपका ए बी सी, सेकेंड है आपका ए डी बी, ये, और थर्ड है आपका बी डी सी। तीनों ट्रायंगल के आपस में सिमिलर है। ये आपका हो गया triangle one, triangle two, triangle three. Student ये थ्योरम समझ जाते हैं, फिर भी वो गलती करते हैं। वो गलती क्या करते हैं, वो बी डी को जब भी आप प्रोपोर्शनल लोगे ना तो बी डी साइड को हमें नहीं लेना है, वो बी डी साइड को लेते हैं, फिर वो कंफ्यूज करते हैं और उनका फिर आंसर, डिजायर आंसर उनका नहीं आता। तो इसमें सबसे पहले क्या करोगे, हम ट्रायंगल वन और ट्रायंगल टू को लेते हैं और इसमें देखते हैं कि बी डी कहाँ पे आ रहा है। बी डी आपका यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड में, तो हमें इस साइड को नहीं लेना है, हम प्रोपोर्शनल लेंगे तो, तो हमारे पास क्या क्या ऑप्शन बनता है, हाइपोटेनस और परपेंडिकुलर। तो सबसे पहले हम फर्स्ट ट्रायंगल का लेते हैं हाइपोटेनस, वो हो जाता है आपका A C, A C by A, A B equal to, अब यहाँ पे देखो दूसरा ए बी ए सी ले लिया हम लोगों ने, अब लेंगे हम परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर क्या लेंगे हम, A B by A D, A B by A D. अगर इसे हम लिखना चाहें तो कैसे लिख सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के बाद A B square equal to A C cross A D. ये था आपका वन और ट्रायंगल टू का। अब हम लेंगे ट्रायंगल वन और ट्रायंगल थर्ड। फर्स्ट और थर्ड ट्रायंगल लेंगे, फर्स्ट और थर्ड, जिसमें हमें क्या करना है, बी डी को नहीं लेना है। तो हमारे पास क्या बचा, हाइपोटेनस और बेस। तो पहले हम करते हैं हाइपोटेनस से, तो ये हो जाएगा आपका ए सी और थर्ड का हाइपोटेनस क्या है, बी सी इक्वल टू, हमें परपेंडिकुलर नहीं बेस लेना है, तो इसका लेंगे base B C by D C और ये आपका कितना आएगा, बी सी बी सी क्या क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं अगर तो B C B C B C square, और ये कितने बराबर होगा ए सी इंटू डी सी। अब हम इन दोनों इक्वेशन, मान लो ये इक्वेशन फर्स्ट हो गया, ये इक्वेशन सेकंड, इन दोनों इक्वेशन को अगर ऐड करें तो क्या आता है आपका, ए बी का whole square plus B C का whole square equal to A C. दोनों में ए सी क्या कॉमन है तो हम कॉमन ले लेते हैं, फिर आपका ऐड क्या हो जाएगा A D plus D C. अब यहाँ पे देखते हैं ये हो गया आपका ए डी और ये हो गया D C. A D plus D C क्या हो जाएगा आपका ए सी, तो ए सी इंटू ए सी ये हो जाएगा आपका ए सी स्क्वायर। तो ए बी को हम क्या लिख सकते हैं, ए बी क्या आपका परपेंडिकुलर है और बी सी बेस और ए सी एच, तो ये आपका क्या हो जाएगा P square plus B square equal to H square.